अब लास्ट क्वेश्चन है ये, लिखा है y is equal to x mod x, और फिर बोला है कि area bounded by the curve this x axis and ordinates x equal to minus one से वन। अच्छा, मॉड x के बारे में हमें बेसिक पता है क्या, कि अगर मॉड x में अंदर वाला जो x है वो जीरो से अगर बड़ा हुआ तो ये मॉड कैसे ब्रेक होगा, दो तरीके से ब्रेक होगा। अगर x की वैल्यू जीरो से बड़ी हुई तो ये पॉजिटिव से ब्रेक होगा, यानी x इंटू एक्स बनेगा, यानी एक्स स्क्वायर आएगा। और अगर x की वैल्यू आपने जीरो से छोटी ले ली तो ये माइनस एक्स से ब्रेक होगा, यानी कि माइनस का एक्स स्क्वायर आएगा। ठीक है, अब ग्राफ बनाते हैं इसका भी। ये x-axis है, वाई एक्सिस है। x की वैल्यू अगर जीरो से बड़ी है तो एक्स स्क्वायर है, ठीक है। तो यानी आपने अगर x को वन रखा तो वन का स्क्वायर वन, टू रखा टू का स्क्वायर फोर, यानी एक पैराबोला टाइप बनेगा ना, यानी इसके राइट साइड में यानी एक पैराबोला टाइप बन जाएगा, ठीक है। लेकिन जब आप x की वैल्यू लेस देन जीरो रखोगे, जैसे माइनस वन, जैसे मान लो मैंने माइनस वन रखा तो माइनस तो बाहर है और माइनस वन मैंने पुट भी करा तो माइनस वन का स्क्वायर तो प्लस वन है, लेकिन माइनस वन क्योंकि माइनस है ना, इसका मतलब माइनस वन पे माइनस वन मिलेगा। अगर आपने x को माइनस टू रखा तो माइनस टू का स्क्वायर तो प्लस फोर, लेकिन बाहर माइनस है तो माइनस टू पे माइनस फोर मिलेगा। इसका मतलब जैसा इसका बिहेवियर इधर चल रहा है, इस वाले का बिहेवियर कुछ ऐसा चलेगा, इस टाइप का कुछ शेप बनेगा इसका, समझ रहे हो। और अब हमें, और ये पॉइंट थोड़ा दूर ले लेता हूँ माइनस वन वाला, क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन में सिर्फ बहुत क्लोजेस्ट वैल्यू बोल रही है माइनस वन प्लस वन, जिससे कि ग्राफ आपको क्लियर देखें। तो मैं बोल दे रहा हूँ कि मेरा जो माइनस वन है वो यहाँ है, ठीक है, और प्लस वन मान लो यहाँ है। तो आपको एक लाइन बनानी है x equal to minus one, वो देख रहे हो माइनस वन यानी y के पैरेलल, और एक बनानी है line x equal to one, ये बनानी है। एक तुम्हारा ये है स्ट्रिप, एक ये हो जाएगी और एक स्ट्रिप इसमें भी ऐसी ये वाली हो जाएगी, समझ रहे हो। अब इस कंडीशन कैसे निकलेगा, देखो यहां जीरो है पिछले, अरे ये क्या हुआ, ठीक है, अरे अच्छा ज़्यादा हो गया साइज, ठीक है, तो इरेजर से ये ज़्यादा, हम्म, ठीक है, हो गया सही। अब देखो, अब एक हम ले लेंगे, देखो ये माइनस वन है यहाँ पे, तो माइनस वन से लेके ये जीरो है यहाँ पे, तो एक ले लिया हमने माइनस वन से जीरो, जैसे लास्ट टाइम किया था, और माइनस वन से जीरो यानी जीरो से कम पे, जीरो से कम पे हमारा फंक्शन कितना है, माइनस का एक्स स्क्वायर और डी एक्स, ठीक है। लेकिन हमें पता है ये नीचे साइड इसका एरिया नेगेटिव आ सकता है, मॉड लगा लो, प्लस एक हो जाएगा जीरो से वन और हमारा फंक्शन जीरो के बाद कौन सा है, एक्स स्क्वायर है, तो एक्स स्क्वायर डी एक्स हो जाएगा। ये तो पॉजिटिव ही आएगा, मॉड लगा दो तो भी दिक्कत नहीं है, नहीं लगाओ तो भी कोई दिक्कत नहीं। चलो एक्स स्क्वायर कंडीशन क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब अपॉन थ्री, और अपर लिमिट है जीरो, लोअर लिमिट है माइनस वन, और मॉड लगा लो। इसका भी हो जाएगा x cube upon three, upper limit one, lower limit zero. तो जब लोअर लिमिट रखो, अपर लिमिट रखोगे तब तो जीरो आएगा, बीच में माइनस, लोअर लिमिट रखोगे माइनस वन, तो माइनस वन का क्यूब होगा माइनस वन, और ये माइनस प्लस कर देगा, नहीं वन बाई थ्री आ जाएगा माइनस का, देखो आ गया माइनस का, लेकिन हम मॉड लगा लेंगे ये वाला, और यहां पे अपर लिमिट रखोगे तो वन का cube one, one by three zero हो जाएगा, तो ये मॉड इसको पॉजिटिव कर देगा, one by three plus one by three, तो आंसर क्या आ गया टू बाई थ्री, तो आंसर आ गया टू बाई थ्री। होगी एक्सरसाइज कंप्लीट। बस आपको ये समझना है कि अगर आपको ग्राफ आपने बनाया है, कोई फंक्शन ब्रेक हो रहा है प्लस माइनस में या कुछ, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ग्राफ कैसा है और कहां पे आंसर नेगेटिव आ सकता है। अगर नेगेटिव आ रहा है तो उस पर मॉड लगा दीजिए, क्या लगा दीजिए, मॉड लगा दीजिए, ऑटोमेटिक वो बैलेंस कर लेगा और प्लस कर देगा, और एरिया क्योंकि ऐड होता है ना कि सब्सट्रैक्ट होता है, इसलिए यहाँ पे मॉड लगाना जरूरी होता है। लेकिन मैं एक चीज आपसे बोलूंगा कि इस चैप्टर की कॉन्सेप्ट बिल्डिंग के लिए आपको और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस की नीड चाहिए होगी, वो तो चलो हमें फर्दर प्रैक्टिस सेशन वो सब अलग चीज़ है, लेकिन हाँ एनसीईआरटी लेवल की बात करूं तो वो मैंने पूरा कवर कर दिया। उम्मीद करता हूं आपको समझ में भी आया हो। कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक जरूर बता देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना, पढ़ाई रख, करते रहना। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।